हेलो गाईज, विल्कम टू आयन एजुकेशन चैनल, मैं बच्चों, क्लास 12th मैथ अन्सियार्टी सलूशन इक्सेसाइज 5.1 कुस्टिन नमबर 12 का वीडियो अप्लोड कर दें बच्चों, बच्चों, पुस्टिन में क्या करा रहा है, कि if x is equal to x की पावर 10-1, if x is less than and equal to 1, and x is equal, if x is greater than 1, बच्चों, इसका सलूशन क्या होगा, इसका सलूशन होगा, अले बच्चों हम लिखेंगे कि लेट के बी एनी, के बी एनी, real number, real number according to the question according to question according to question k is less than 1, k is greater than 1, and k is equal to 1, ये तीन कंडिशन को बच्चों हमको फालू करना है, तो first condition हम लेंगे, first case बच्चों हम लेंगे, क्या लेंगे, k is less than 1, तो बच्चों हमको क्या लिखना होगा, कि if fx is equal to, fx की वाईरू क्या है बच्चों, हमारी, x की पावर 10, यदि x is less than 1, k is less than 1, यदि x की प्लेस पे रखें हैं बच्चों, तो ये होगा, x की पावर 10 minus 1 हो जाएगा, और यदि यहीं पे x के प्लेस पे बच्चों दि हम k रख दें, तो क्या होगा, k की पावर 10 minus 1 हो जाएगा, इसी तरह से बच्चों, यदि हम इसी को लिख सकते हैं, की, and limit x tends to k, fx is equal to, fx is equal to क्या हो जाएगा, limit x tends to, x tends to k, और fx के जगए पे बच्चों क्या होगा, x की पावर 10 minus 1 is equal to k की पावर 10 minus 1 हो जाएगा, इस तरह से बच्चों हमारा यह हम देख रहे हैं, कि यह दोनों condition हमारों फालो कर रहा है, एक तो fk, first condition है, फाला equation है हो गया, equation number 2 माल लेते हैं, इसको ले रहे हैं, दोनों से, तो हम देख रहे हैं, तो दोनों हमारी value equal आ रहे है, fk की value और fx की value, तो हम लिख सकते हैं, कि fraction f e.j, fraction e.f e.j continuous, fraction e.f e.j. continuous, continuous is less than 1, less than 1, less than 1, less than 1, less than 1 के लिए क्या होगा, यह हमारा continuous होगा, अब second case बच्चों को क्या करना है, second case तिखेंगे, second case क्या करा, second case करा बच्चों हमें, second case हमारा दिया है, कि x is equal to, if x is equal to, हम लेंगे, k is equal to, if k is equal to 1 के लिए लेंगे, तो यहाँ पर बच्चों हम जब दिखाएंगे, yaks yaks is equal to, तो जदि हम 1 के लिए लेंगे बच्चों, तो हमारा यह जो होगी, वैलू, yaks की power, 10 power minus 1 हो जाएगा बच्चों, और जदि yaks के place पर यदि हम k रखेंगे, तो क्या हो जाएगा, k की power, 10 minus 1 होगा, और यदि हम यही पर बच्चों, यदि k के place पर यदि हम 1 रख दें, तो क्या होगा, 1 की power, 10 minus 1 is equal to, 1 minus 1 is equal to 0, अब बच्चों हम left hand limit और right hand limit हमको find करना है, तो हम क्या करेंगे, left hand limit is equal to, limit yaks tends to k, limit yaks tends to k, yaf yaks is equal to, अब बच्चों 1 के लिए ले रहे हैं, तो yaks tends to क्या हो जाएगा, 1 minus होगा, left hand limit के लिए, तो यहाँ पर लिखेंगे, बच्चों, yaks tends to 1 minus, और यहाँ पर लिखेंगे, yaf yaks is equal to, अब minus के लिए होगा, तो बच्चों हमारी condition फालो करेगा यह वाला, क्योंकि यह होगा, yaks की power 10 minus 1 हो जाएगा, तो yaks ही power 10 minus 1 हो जाएगा, तो यहाँ पर वाइदू क्या होगा, कि limit यहाँ पर लिखना पड़ेगा, बच्चों, limit yaks tends to 1 minus, तो यहाँ पर 1 yen रखेंगे, तो 1 की power 10 और minus 1, तो क्या हो जाएगा, बच्चों, यह होगा, यक्सी power 10 minus 1, तो यह 1 minus 1 ही रिकल्टू क्या हो जाएगा, बच्चों, 0 हो जाएगा, अब बच्चों, हम right hand limit हम find करेंगे, तो right hand limit क्या होगा, तो right hand limit क्या होगा, कि limit yaks tends to 1 plus लेंगे, बच्चों, तो 1 plus जब लेंगे, तो इसके लिए हमारी condition कौन सा follow करेगे, यक्सी square वाला करेगा, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, f yaks is equal to, यहाँ पर लिखेंगे, f yaks is equal to limit, yaks tends to 1 plus, यहां पर यलिए प्रस्टी को qe k aĩा लिखेंगे यक्सी स्क्षार लिखेंगे तो यक्सी स्क्षार के जग़ए फे स्क्षार क्या हो जाये गा वह थो यह उन हमारा क्या हो रहा है कि left hand limit is equal to not equal to right hand limit तो बच्वा मिस्तर समका सकते हैं कि fraction F इजे fraction F इजे discontinuous इसके लिए होगा बच्चो यक्स इपकल टू वन के लिए हम कहेंगे कि कि हमारा fraction F इजे discontinuous होगा यक्स इकल टू वन के लिए अब थर्ड केस बच्चो हमारा क्या है थर्ड केस हम देखेंगे थर्ड केस sincere व्र्चो क्या करना हैं थर्ड केस में, थर्ड केस अब यहां पर बच्चों हम देख लेंगे, यहां पर इसको निटा दे रहे हैं, थर्ड केस, थर्ड केस में हमें बच्चों क्या करना होगा, थर्ड केस में ग्रेटर दैन वान लिखना है थर्ड केस, जो होगा हमारा, थर्ड केस, थर्ड केस में क्य क्या होगा कि k is greater than 1 तो k is greater than 1 के लिए बच्चों को क्या करना पड़ेगा if f x is equal to f x is equal to अब greater than 1 है तो बच्चों हमारा क्या होगा यहाँ पे x के place पे क्या होगा x square हो जाएगा और f x is equal to x square और x के जगह पे यदि हम k रखते हैं तो क्या होगा तो k रखेंगे तो हमारा हो जाएगा k square हो जाएगा अब यह चीज हो गया अब बच्चों अब हम लिखेंगे कि limit x tends to k f x limit x tends to k f x is equal to हम लिखेंगे तो क्या होगा x के place पर जाद ही हम greater के लिए ले रहे हैं बच्चों greater के लिए लेंगे तो x के जगह पर भी हम क्या रखेंगे यहाँ पर लिखेंगे limit x tends to k और f x के जगह पर x ही square हो जाएगा बच्चों तो यह क्या हो जाएगा की square होगा तो हम देख रहें बच्चों की हमारा जो है हम लिख सकते हैं and then यह पर यहाँ पर लिखेंगे बच्चों और इस पर इस तरह से हम देखेंगे कि दोनों condition से हम लिख सकते हैं कि limit f x x tends to k f x is equal to क्या हो जाएगा f k क्योंकि दोनों की value उटक्वल है बच्चों तो हम कर सकते हैं f x is a continuous f x f x is a continuous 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 f x is a continuous is greater than is greater than f x is a continuous greater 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 than greater than f x is a continuous is a greater than one तो इस तरह से बच्चों कर सकते हैं कि हमारा therefore the fraction f x is a fraction f x is a continuous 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 is a k is a greater than one and k is a less than one दोनों के बच्चों दोनों के लिए condition के लिए बच्चों के लिए बच्चों हमारे क्या होगा इस continuous होगा इस तरह से मेरे प्यारे बच्चों यह question complete होता है तो मेरे प्यारे बच्चों यह question समझ में आ गया होगा तो बच्चों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बच्चों आप अपनी पढ़ाई पे विशेज ध्यान दीजिए हमें हमेशा हमारा हर समय एक एक मिनट आपको अपनी समय पे ध्यान देना है मेरे प्यारे बच्चों जीवन में आगे बढ़ना है तो समय का महत्व समझना है कैसे हम जीवन में आगे बढ़ेंगे तो मेरे प्यारे बच्चों आप समय पे ध्यान देन और अच्छी तरसी पढ़ाई करें और सूर्च समझ के करें तो मेरे प्यारे बच्चों आप से मेरा यही रिक्वेस्ट है क की मेरी चैनल को सब्सक्राइब परियेगा थेंक्यू वास्टू बीचू